हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं Amol Kasar आप सबके साथ एक इंपॉर्टेंट स्ट्रैटेजी वीडियो लेके जुड़ रहा हूं, जहां पे CA Foundation में जो बच्चे अभी जून में अटेम्प्ट देने वाले हैं, हो सकता है कि इलेक्शन के अब कुछ ही दिनों में डेट डिक्लेयर हो जाए और आपको पता चल जाए कि एग्जाम अब जून के जगह हो सकता है जुलाई में हो जाए, एक महीना में एक्स्ट्रा मिल जाएगा। लेकिन सर और मैडम, अब उन बच्चों को बहुत ज्यादा टेंशन है जिन्होंने एग्जाम फॉर्म भी भर दिया है। अब क्योंकि ऐसी बात है कि सर वो बोलते ना कि युद्ध का बिगुल तो बच चुका है, हमने फॉर्म भर दिया है सर, लेकिन अब 12वीं होने के बाद वो बच्चे स्पेशली कि अब टाइम कम है और जो पढ़ा था सर, लोग तो कह रहे कि तुम 2 साल से पढ़ रहे हो, बट सीन मैं आपकी भावनाओं को समझता हूँ कि सर अब जब चीजें वापस हम ले रहे हैं पढ़ने को, तो यही चीज होती है कि जीरो से स्टार्ट करने वाली बात है सर। और जो बच्चा इस तरीके से पढ़ेगा ना वो बहुत अच्छे से सक्सेस भी पालेगा। कोई भी इस मिसकंसेप्शन में नहीं रहना है कि सर ये तो किया था आप देखेंगे नहीं एग्जाम में याद आ जाएगा। नहीं दोस्तों, आपको जैसे मैंने 12th में हेल्प किया था उसी तरीके से, उसी स्ट्रैटेजी से हम लोग जाएंगे CA Foundation. और एक बात बताऊं, सबसे सबसे इंपॉर्टेंट चीज, मैं आपको सारा यहाँ पे वेटेज बताने वाला हूँ कि किस एग्जाम किसको ज्यादा आप टाइम दीजिए, क्या वेट, और ये आईसीएआई का वेटेज है सर, ये मेरे मन से बात नहीं कर रहा हूं मैं, आपको मैं कुछ पेपर भी दिखा दूं, लेकिन आप अगर इस स्ट्रैटेजी को फॉलो करते हो, मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा कि नवंबर वाले जरूर इस, मतलब जो दिसंबर में अटेम्प्ट देने वाले वो बच्चे जरूर इस वीडियो को देखिए, तो आप लोगों को ये कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि सर पास तो हो जाएंगे हम लोग, है ना, क्योंकि इतना टाइम है तो जीरो से भी करेंगे तो चीजें हमसे ऐसे दूर नहीं रहने वाली। और सर आपको एक बात कहूं कि ये सीए में ना टाइमिंग, कोई कहता है कि क्यों 6 महीने वेस्ट करने में, आपको कह रहा हूं जून वालों बच्चों कि तुम्हें ये टेंशन नहीं लेना है कि सर यार मेरा दोस्त दे रहा है वो पास हो गया मैं फेल हो गया तो क्या। आप देखो तुमने फॉर्म भरा है तो लड़ना तो है सर, और लड़ना है तो हारे हुए मन से क्यों लड़ ले हो सर। अगर अभी युद्ध में उतर गए हो तो पूरी जान की बाजी लगा के सर उस मोटिवेशन के साथ लड़ो कि सर अब हमको पास होना है, है ना। तुम्हारी जीरो पढ़ाई हुई डजंट मैटर मालिक, अब हमारे पास जितना टाइम है मैं आपको यहाँ पे बताऊं, सब चीजें बताऊंगा, थोड़ा टाइम दीजिए मुझे। और मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि दिसंबर वाले बच्चे जरूर इस वीडियो को देखिए, हम भी इसी इंटेंसिटी से चलेंगे आगे कि हमारी चीजें एटलीस्ट ये पेपर जून का हम बहुत हद तक सॉल्व कर पाए। सुनो दोस्तों, अभी आपके पास मार्च के जब मैं वीडियो बना रहा हूँ करीब करीब 15 से ज्यादा ही दिन बचे हो, कोई बाद में देख रहा होगा तो आप अपने हिसाब से दिन माइनस कर लेना। अप्रैल के 30 दिन है, मई के 31 दिन है, और अब तक क्योंकि डिसीजन आया नहीं है तो 20 जून से हमारे पेपर शुरू हो रहा है, ऐसे पकड़ के चलता है। तो अगर ये वाली बात कहूं सर तो मेरे पास तो सर देखिए 70 से 80 दिन बचे हुए हैं और सब्जेक्ट है 4, तो एक सब्जेक्ट के लिए 20 दिन का कैलकुलेशन आ जाता है करीब करीब। और अब इसमें रिवीजन क्या करे सर, याद कैसे रखे। और दूसरी बात क्या है पता है, सुनो, हमको ये तो पता है सर सीए का एग्जाम सपोज 20 तारीख को हमारा अकाउंट का पेपर होगा फॉर एग्जाम्पल 20, अगर यही सेम शेड्यूल फॉलो होता है तो 21 को हॉलीडे है, 22 को लॉ का पेपर। अब ये दोनों राइटिंग वाली चीज है। अकाउंट तो आप सपोज 10 तारीख से भी वापस रिवीजन करने बैठ गए तो अकाउंट का पेपर इजी जाता है। कैसे करना है न्यू सिलेबस से डरो मत, मैं बताऊंगा आपको।
लॉ में सर मुझे बताओ दोस्तों, एज पर न्यू सिलेबस अगर आपने पेजेस काउंटिंग किए रहेंगे 220 या 230 पेजेस का सिर्फ एक चैप्टर है कॉन्ट्रैक्ट। डिफिकल्ट नहीं है सर, 30 मार्क का वेटेज है, आई आई एक्सेप्ट, लेकिन सर एक दिन में तुम तो यही पेजेस पढ़ते रह जाओगे। तो क्या आप उस हिसाब से पढ़ रहे हो कि एक दिन में हम कितना रिवाइज करेंगे? सर कॉन्ट्रैक्ट में अभी 8 से 9 यूनिट है, तो कौन सा यूनिट ज्यादा इंपॉर्टेंट है? दोस्तों ये स्ट्रैटेजी बनाना बहुत जरूरी है। पढ़ोगे पढ़ोगे, लॉ में टेंशन आ रहा है सर, राइटिंग में प्रॉब्लम आ रहा है, तो हम आपका राइटिंग प्रैक्टिस लेंगे ना सर। राइटिंग प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। आज भी अगर मैं आपको बोल रहा हूँ दोस्तों, मैंने कहा ना 70 दिन है, आप एवरी डे 2 क्वेश्चन अगर राइटिंग प्रैक्टिस करो ना, इंपॉर्टेंट चैप्टर्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मैं ट्राई करूंगा कि टेलीग्राम पे आपको कुछ दूं या सारी बातें आपकी हेल्प करूं। लॉ में स्पेशली बोल रहा हूं क्योंकि लॉ में यही दिक्कत है, समझ तो सर्व सर लेता है इतने, यही दिक्कत है ना। तो 2 क्वेश्चन अगर आप मुझे आज बोलो ना कि सर हम अब इस डेडिकेशन के साथ करेंगे सर, 140 से 150 क्वेश्चन, कभी एक दो छोटे रहेंगे तो ज्यादा भी कर लेंगे। इतने क्वेश्चंस का भी आपने प्रैक्टिस किया ना मालिक, आपको मैं बोल रहा हूं कि 60-70 मार्क्स आपके किधर भी नहीं गए। क्यों रो रहे हो कि सर वो नया सिलेबस है, सब बताने वाला हूं, वेटेज सुनिए जरा ध्यान से समझिए। लेकिन सर ये एक डेढ़ दिन में कवर होने वाली पढ़ाई हमको करनी है इतने 2 महीने में। कुछ नोट्स बनाने हैं, कुछ चार्ट्स बनाने हैं जहां से हमें पता चले कि आरटीपी एमटीपी प्रीवियस एग्जाम में, जैसे मैंने आपको 12वीं बना के दिया था, बहुत सॉर्टेड है सर। सीए का नाम लेके बच्चे डर जाते हैं, आधा सर तो तभी दुखता है जब बोलते हैं अरे सीए की पढ़ाई कर रहा हूँ। ये सोचो ही मत फिलहाल सर, आपको एक एग्जाम देना है, कुछ उसका वेटेज फिक्स है, पैटर्न फिक्स है, सारी चीजें फिक्स है सर। बताओ आपको, चलो आइए यहाँ पे आपको थोड़ा मैं टेंशन कम करता हूँ सर। चैप्टर नंबर 1 है अकाउंट्स का, थ्योरेटिकल वैसे, ठीक है, meaning and scope of accounting, concepts and principle, revenue क्या है, कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या है, रेवेन्यू, ये सब मिला के 100 में से सर 5 से 10, मतलब करीब करीब आप सबको 7 से 8 मार्क्स तो भी आ गए इधर से। ये तो सर ये कहाँ पे आते हैं पता है, ट्रू और फॉल्स वाला एक क्वेश्चन है। और मैं आपको बता रहा हूँ, मैंने लास्ट ईयर भी ना एक लेक्चर बना था जिसमें मैक्सिमम सारी चीजें मैंने ना लास्ट जितने भी 10 साल के 10 अटेम्प्ट के एमटीपी थे, मॉक टेस्ट पेपर सब कवर कराए थे। आपको मैं वो भी बताऊंगा करके। यहाँ पे आप टेंशन मत लो, यहाँ पे हेल्प हो जाएगी। यहाँ पे सात चैप्टर छह चैप्टर दिख रहे हैं सर आपको छोटे छोटे, ये अपने आप में एक चैप्टर है। अगर आप देखो एक एक चैप्टर के सब यूनिट है, लेकिन यहाँ पे टेंशन लो मत, यहाँ पे आपके मार्क्स बनेंगे। अब यहाँ पे आओ दोस्तों, 30 से 35 मार्क्स। कितने बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने सर जर्नल एंट्री है ना, cash book, passbook, subsidiary books, मतलब सेल्स बुक, परचेज बुक, ये किया ही नहीं। अभी भी वक्त है बेटा, मैं बोल रहा हूँ कि आगे तेरा दोस्त फाइनल अकाउंट कर रहा होगा, कंपनी अकाउंट कर रहा होगा, पार्टनरशिप पे जान डाल रहा होगा, मैं तुम्हें बता रहा हूँ स्ट्रैटेजी से चलो फायदा होगा।
अगर तुम्हें कैश बुक और कितना टाइम लगेगा है, हार्डली एक दिन में आप ये मतलब चार घंटे में ये चीजें कंप्लीट कर सकते हो और कॉन्फिडेंस का कॉन्फिडेंस रहेगा। स्टार्टिंग से जाइए, बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट सर मैं तीस मार्क का वेटेज है ना इस पूरे ग्रुप को मैं बता रहा हूँ। ये देखो, ये जो दिया है ना तीस से पैंतीस मार्क, कितने चैप्टर है, accounting process, BRS, inventory, depreciation, bills of exchange. तो ये कितने हो गए, एक दो तीन चार, ये पांच चैप्टर मिला के सर आपको सौ मार्क्स के पेपर में तीस से पैंतीस मार्क के सवाल दिखने वाले हैं। उसमें अगर आप कह रहे हो कि सर हमारा तो बीआरएस येतच नहीं, हमने तो डेप्रिसिएशन सर ऊपर ऊपर से किया है, तो भाई तू पैंतीस मार्क का, तेरे को सब्जेक्ट पासिंग को चालीस मार्क्स चाहिए, बराबर है। और ये इतने सिंपल चैप्टर है बेटा, तू इसको छोड़ के जा रहा है। और करना क्या है, क्लास वाले ने नोट्स यार साइड में डाल सब, भाई मॉड्यूल पे तू भरोसा रखेगा मालिक, मैं बोल रहा हूं कि तुम्हें पछताना नहीं पड़ेगा। जैसे बारहवीं में सुना था मेरी बात, फायदा हुआ है, सुनो मालिक सुनो, आप पहली बार जा रहे हो और सर मैं आपको बताऊं अभी जो लेवल में क्लियर कर चुका हूं, मैं आपको बता रहा हूं कि आप भरोसा रखिए, क्योंकि इस वक्त जब टाइम कम है तो आपके सामने अगर चार नोट्स लग दिए ना सर ये एक्स वाई जेड बुक करनी है सर, ये नोट्स करना है, फिर मॉड्यूल करना है, और मॉड्यूल की तरफ देखोगे ही नहीं तो बहुत ज्यादा पछताओगे। आपको मिनिमम टारगेट रखना है, अच्छे तरीके से पढ़ना, और उस एंगल से अगर सवाल आते हैं और वही एंगल से उसी तरह से सवाल आते हैं सर, तो बस फतेह करके आना है। और बीआरएस आता ही आता है सर, दस एक सम है इसके, इतना कर लो, घूम फिर के कोई भी पेपर देख लो वही से पूछा जाता है। लेकिन ग्यारह में किया ही नहीं था सर। उन बच्चों को मैं जैसे मैं जिनको हेल्प लग रही है सर, मैं जून के लिए अलग से फॉर्म बना रहा हूँ, जून अटेम्प्ट के लिए। हाँ, नवंबर वालों ने ऑलरेडी, दिसंबर वालों ने फॉर्म भरा है, उसमें आप गर्दी मत करना, आपके लिए अलग से फॉर्म भरा भरिए, देखिए कितने बच्चों को जरूरत है, उसके अकॉर्डिंग हम कुछ डिसीजन लेते हैं। आपको इतना चीज तो करो भाई। अकाउंट में मैं बोलता हूँ पहले साठ एक मार्क्स का तो तू प्रिपरेशन कर ले, बाद में देख सौ में से सौ क्या है। कैलकुलेटर अलाउड है सर, अभी तो टेंशन भी नहीं बारहवीं जैसा। सर डेप्रिसिएशन के बाद बिल्स ऑफ एक्सचेंज, और मुझे पता है जो सीए करने वाले बच्चे उन्होंने बारहवीं में जस्टिस दिया होगा सर। सिर्फ एक ना ये कौन सा कंसेप्ट है सर, वो अकोमोडेशन वाला बिल, वो अगर छोड़ा तो पूरा बारहवीं एज इट इज है भाई। तो तू डेप्रिसिएशन, बीआरएस और क्या आपका बिल्स ऑफ एक्सचेंज, ये तीन चैप्टर करोगे सर तो आपके करीब करीब दस पंद्रह मार्क्स के सवाल तो बनने ही वाले हैं। उसके बाद इन्वेंट्री आपके लिए नया होगा सर, आई होप आप इसको, और बहुत सिंपल टेक्निक यार, इतना डिफिकल्ट नहीं है वो, बहुत आसान चैप्टर है। तो ये आपको बहुत अच्छे तरीके से तीस से पैंतीस मार्क प्रिपेयर करना है, पहला टारगेट ये है। सर हम पार्टनरशिप का रिजोल्यूशन में बहुत टेंशन आ रहा है, इतना बड़ा है और रिडम, भाई सुन ना मेरी बात, ये कंप्लीट कर रहा है क्या तू मार्च में? अगर हाँ तेरा निर्णय होगा तो मेरे को सारे मॉड्यूल के क्वेश्चन करके देगा बेटा, तो इतना तो मैं आपको बताता हूँ, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अकाउंट में बता रहा हूँ जिन्हें डर लग रहा है, बहुत ज्यादा टेंशन है, लेकिन इसमें बेसिक क्लियर होनी चाहिए। आप फॉर्म भरिए आपके लिए जून के लिए जो बनाया है, ठीक है, बाकी की बातें मैं आपको बताता हूँ उसके अकॉर्डिंग क्या करना है। सर अब यहाँ पे देखिए बीस से पच्चीस मार्क।
Final account of sole proprietor, financial statement of not for profit organisation NPO, okay, और अकाउंटिंग फॉर इनकम्प्लीट रिकॉर्ड। तो यहाँ पे ना एकदम सिंपल सी बात है, एक सिंगल एंट्री वाला सम है इनकम्प्लीट रिकॉर्ड में। ये नया इंक्लूजन है, पहले नहीं था सर। बहुत सिंपल चैप्टर है सर, बहुत सिंपल है और लिमिटेड समय, मॉड्यूल के अंदर के ही करने के, बाकी इधर उधर दुनियादारी करने की नहीं, उधर से ही सम बनेगा, ठीक है। और जो कोई मॉक टेस्ट पेपर होगी वहां पे आए तो वो करना, आरटीपी रिवीजन टेस्ट पेपर के क्वेश्चन, एकदम रिलैक्स रहने का सर। दस समय ना, दस का टारगेट दो बार देखने का, आपका काम तमाम हो जाएगा यहाँ पे। एनपीओ तो सर मालिक आप लोगों ने सब्सक्रिप्शन जो बारह में किया था क्या लगे यहाँ पे। और मैं आपको बता दूं यहाँ पे ना सर बहुत सिंपल चीज है बॉस, मैं आपको बताता हूं, हमेशा जब भी क्वेश्चन आया ना, आपको आपको लगता होगा सर रिसीट एंड पेमेंट बनाना आ गया तो क्या, अब तक एग्जाम में कभी ये पूछा ही नहीं है। आपको बारहवीं जैसा ही क्वेश्चन होता है कि आपको income and expenditure account and balance sheet, ये दो चीजें बनानी है, दैट्स ऑल मालिक। और आप यहाँ पे बहुत अच्छे से अच्छा स्कोर करोगे सर। ये 20 से 25 मार्क्स तुम नहीं हासिल कर सकते, इस चीज का डिप्रेशन आ रहा है सर। ये लेक्चर देख लो, उधर जाओ भाई। अब ये वो वाला पॉइंट है जहां पे मैंने बोला ना सर एग्जाम फॉर्म भर दिया, पीछे नहीं देखना है। तुम अगर मेरे को बताओ सर ये 35 मार्क इधर मैंने कवर करा है, ये मैं करीब करीब 25 पकड़ू तो मेरा सर 60 मार्क्स का पढ़ाई तो इधर ही हो रहा है, और इतना मैं दो बार नहीं कर सकता। मुझे बताओ कोई भी लेवल का समय तुमको यहाँ पे मार्क्स आएंगे आएंगे फाउंडेशन में। और वो सीए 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 ये ये दिमाग से पहले निकाल ले भाई, तो सीए करने जा रहा है। वही चीज आधा दिमाग का दही करती कि कंसंट्रेशन नहीं लगता, ऐसे टेंशन आता, अलग ही प्रेशर आता। जब बारहवीं था तो ये सोचा था कि सर इसके बाद तो सिर्फ हमको पढ़ना है, क्या सिर्फ और सिर्फ सर हम पढ़ेंगे, सीए तो फुल पढ़ाई होगी। और अब क्या हो रहा है, कुछ नहीं। समझ में आ रहा है बेटा? तो इतना तुम पहले जस्टिस करो। मार्च अप्रैल तक भी इतना हो रहा है तो भी पैनिक नहीं होना है सर। तुम्हारा गलती क्या हो रहा है, तुमको सब कुछ अभी करना है। ऐसे मत एक नोटबुक बनाओ, उस पर ना लिखते जाओ कि हाँ इस समय मैंने ये चीज देखा। और मैं बोल रहा हूँ बेटा कि वो जो तुम जितना स्मार्ट नोट्स बनाओगे, जो हम दिसंबर वालों को कराने वाले हैं, तुम उतना रिलैक्स होगे। और दुनिया के लिए कोर्स कितना भी डिफिकल्ट लगना, तुम्हारे लिए बाएं हाथ का खेल होगा सर। और क्या है, नाम खराब करके रखा है सर ये पिछले जो भी रहेंगे बोले फाउंडेशन असं तीस टक्के रिजल्ट लागतो, सत्तर टक्के फेल होता, और तू हमेशा इसी तेरे सबकॉन्शियस माइंड में कि अब तो लगने वाली फिक्स है, और मन से ही हार चुका है भाई, तो क्यों उस मैदान में जा रहा है जहां से तेरे को पहले पता है कि मैं तो साला देने के लिए दे रहा हूं। ऐसे कर मत, लड़ना है तो शिद्दत से लड़, और इतना अच्छे से करो कि सर फतेह अपनी होगी, जीत होगी करके। सर आगे बताता हूँ, पार्टनरशिप में आपको दिक्कत है, इस बार कंपलसरी पंद्रह से बीस मार्क को सवाल आएगा। इसमें आप आपका एडमिशन रिटायरमेंट ले लो, है ना, एलएलपी से रिलेटेड कुछ आया है, आपको एडमिशन रिटायरमेंट रिटायरमेंट का कुछ ना कुछ पोस्टिंग नहीं आएगा। टैली का छोड़ दे भाई, तो कुछ फॉर्मेट नहीं बना पाएगा, है ना, बाकी चीजें आती नहीं तुम्हें, थोड़ा बहुत तो आता है सर, नहीं मुझे आउट ऑफ आएंगे सर, दस मार्क का तो मैं कुछ लिख सकता हूँ, अरे सात मार्क्स तो आ सकते हैं सर ऊपर। अगर मैंने ट्राई किया मैक्सिमम साठ में से पचास लाने का, इधर पोस्टिंग के मार्क्स फाउंडेशन में भी होते हैं, आपको मैं लगता है तो आंसर शीट बताऊंगा।
सेम बारहवीं सेम बारहवीं जैसा सर। आप सही पोस्टिंग करो आधा मार्क्स से, तुमको जो डरा के रखा है ना उस डर से बाहर आओ पहले। अकाउंट की मैं हर सब्जेक्ट पे जाने वाला हूँ, लेक्चर बड़ा हुआ चलेगा, लेकिन एक आधे घंटे के लेक्चर में दोस्तों आपका मोटिवेशन नेक्स्ट लेवल हो जाना चाहिए CA Foundation के लिए। और नवंबर वालों को मेरी रिक्वेस्ट है, दिसंबर वालों को प्लीज देखिए ये वीडियो और आपको खुद मोटिवेशन आ जाएगा, सर इतना तो है तो हम कर लेंगे, किस चीज की डर है, किस चीज का डर है सर। और इस तरीके से हम पढ़ने वाले सर। सीए ये नाम के लिए जो हवा बना के रखा है सर, उसको हमें थोड़ा ना अपने एंगल से, कोई भी चीज अगर मॉड्यूल से बाहर नहीं तो किस चीज का डर है। कंपनी अकाउंट सर 15 से 25 मार्क और आपका पेपर 116 मार्क्स का बनता है, एक क्वेश्चन पूरा ऑप्शन को रहेगा सर 116 120 मार्क का, तो आपको उसके बारे में कोई डर रखना नहीं है। कंपनी अकाउंट में फोर फीचर री इशू जो आपने पढ़ा था, रिडम्पशन वाली चीज है, आप डर रहे हो सर ये नया आ गया, कर लेंगे भाई, लड़ लेंगे, नहीं तेरे को 15 तेरे को 10 तो मिलने चाहिए। और मुझे बता सर कि आप 70-80 मार्क्स का ना आराम से अकाउंट में डील कर सकते हो। अब कोई बच्चे बोलेंगे सर इतना ही अकाउंट, दैट्स ऑल, अकाउंट इतना ही है। बोले सर लॉ का बोलो ना, लॉ में बहुत ज्यादा चेंजेस आए हैं सर, उधर ज्यादा टेंशन आता है। मैंने कहा ना एवरी डे 2 क्वेश्चन, 100 मार्क्स का सीन है मालिक। वेटेज दिया आईसीआई ने, हाँ सर। पहला जो नया चैप्टर इंट्रोड्यूस हुआ भाई, 0 से लेके 5 मार्क्स जब बोलते हैं ना, तो इसका मतलब ये क्वेश्चन नहीं भी डाल सकते, डाले तो 5 मार्क्स तक आएंगे, तो तू इसको इतना टेंशन ले मत। मैंने इसका चार्ट बनाने का कोशिश किया है और मैं लाऊंगा आपके सामने। सर कोशिश क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि मुझे तरीके से देना है कि पहली बार आया है तो कहाँ पे क्वेश्चन पूछ सकते हैं 5 मार्क्स के, तो इधर इतना टेंशन लेना नहीं है सर। लेकिन इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में कितना है 100 में से सर 30 पकड़ के ही चलो, इतने सवाल आ ही जाते हैं 30 मार्क्स। लेकिन ये पेजेस वाइज देखोगे तो 200 पेजेस है। जो बच्चा इस चैप्टर को पहले करने लग गया और जो अपने आप को संभाल नहीं पा रहा है, अब अच्छी बात है 30 मार्क्स 220 पेजेस वर्थ है सर, मतलब सब नहीं करना, मैं आपको बताऊंगा वो चार्ट, मेन मेन कंसेप्ट कहाँ पे, कहाँ से सवाल पूछे गए, आरटीपी एमटीपी को ऑब्जर्व करो सर। लेकिन तुम्हें लगता है सर इतने टाइम में तो हमें काम कर रहा सेल ऑफ गुड्स खत्म कर दे, 15 से 20 है सर, अच्छा है सर। इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 15 से 20%, मतलब वो वेटेज अकॉर्डिंग टू दैट है सर। फिर एलएलपी सर 5 से 10 मार्क्स, तो एलएलपी तो सिंपल है, 30-40 पेजेस के अंदर अगर खत्म हो रहा है तो पहले ये चैप्टर कर भाई, वो 200 पेजेस में तेरे 3 खत्म हो जाएंगे। कंपनीज एक्ट में बोल रहा हूँ सर अगेन 15 से सबसे इजी चैप्टर है कंपनीज एक्ट। और तुम देखो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट, तो ये 10 15 10 15, ये 7 में से इन चैप्टर्स को अगर तू फोकस करेगा, लेकिन इसमें रीडिंग इजी है, लॉ समझने को बहुत आसान है। प्रॉब्लम क्या हो रहा है सर, पेपर में जब सवाल आ रहा है इंटरप्रिटेशन नहीं जम रहा है, तो मेरे को करना क्या है सर, मैं सीधा चला जाऊंगा sir previous year question papers पे, और मैं ये देखूंगा कि वहां पे चलो मैं कॉन्ट्रैक्ट पढ़ तो रहा हूं, लेकिन किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, क्या आपने क्वेश्चन के स्ट्रैटेजी को समझा है? नहीं सर, हम तो पढ़ रहे हैं सर, हमारे क्लास वाले पढ़ा रहे, रिवीजन ले रहे, रिवीजन लेक्चर देख ले रहे। मेरे भाई सीए में अगर सब रिवीजन लेक्चर देख के पास हो रहे होते बेटा, तो मुझे बता क्यों 70% बच्चे पिछले अटेम्प्ट में फेल हो जाते हैं?
तुमको सब पता है कि राइटिंग वहां पे मस्ट है, वहां पे लिखना पड़ेगा। अभी भी तुम अगर वो देख के बोलो कि नहीं सर ये पढ़ाएंगे ना इनका, भाई देख के तो सौ टक्का रिजल्ट क्यों नहीं आया बेटा भारत में? तो आप ये समझो ना कि जहां पे आपका इन्वॉल्वमेंट चाहिए, आपका ऑब्जर्वेशन चाहिए, वहां पे तीन घंटे में आप बैठने वाले हो, थोड़ा बड़ा आ रहा है, उस वक्त आपको previous year question, mock test papers, इसका सहारा लेना पड़ेगा उस पर्टिकुलर चैप्टर के, यू नो कि उस फीलिंग को समझने को कि एक्चुअली आईसीएआई किस हिसाब से क्वेश्चन को डाल रही है और मेरा पढ़ने का तरीका होना क्या चाहिए। मैं टेलीग्राम पे ट्राई करूँ कि एक दो क्वेश्चन आपको रेगुलर इंपॉर्टेंट देने की कोशिश करूंगा, थोड़े दो, थोड़ा टाइम दो, मतलब उसके बाद ही मैं ये चालू करूंगा चार पांच दिन, और आप फॉर्म भरिए, आपको दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रिगार्डिंग टू जून 2024। दिसंबर वालों को दिक्कत नहीं, आपने ऑलरेडी भरा हुआ है बेटा, और जब अपना चालू होगा तो मैं इस हिसाब से आपको कराऊंगा, वो टेंशन नहीं आपको। सात चैप्टर है बेटा और आपके पास सत्तर अस्सी दिन है, और एकदम एकदम शिद्दत से होता है सर। किसको चाहिए सौ में से सौ? भाई सौ में से सौ, अभी तू इतनी बड़े बड़े ख्वाब देख रहा, तेरे पेपर में जब तू लिखता है तो आते हैं तीस मार्क्स, ऐसे ही बहुत मार्क्स देखे रहेंगे महारथी तुमने। तो ढोकले अगर इतना करने के बाद तीस ही लाना था, क्यों इतना टेंशन लिया फिर? तो मैं कह रहा हूं तुम्हें कि भाई तुम एकदम सिस्टमैटिक तरीके से जिस तरीके, मतलब ये मैं बताऊंगा, आऊंगा स्पेशली लॉ पे चीजें मैं लाऊंगा आपके लिए। आपको करना क्या है सर, एटी मार्क्स का पेपर आप इतना बोलते हैं ना कि एक्यूरेसी के साथ लिखो सर, यहाँ पे सिक्सटी प्लस जानी ही चाहिए, देखो फिफ्टी परसेंट चाहिए और पेपर कंप्लीट नहीं हो रहा है सर लॉ के। जरा देखिए अनुभव, जिनको फेल हुआ ना, एक सवाल पूछिए, बोले ब्लैंक हो गया, टेंशन था, रिवाइज नहीं हुआ। भाई तो तेरी गलती की वजह से फेल हुआ है, ब्लैंक हो गया मतलब प्रेशर हैंडल करना है सबसे बड़ा की फैक्टर है सीए में, क्योंकि आप बहुत हद तक डरे हुए होते हो। बताऊंगा वो भी चीज, ठीक है सर। लेकिन अभी फिलहाल क्या है, मैं क्वेश्चन आपको दूंगा, इसका वेटेज मैंने बताया, तो चैप्टर वन का टेंशन मत लो, कॉन्ट्रैक्ट एक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, बाकी पंद्रह बीस में चलने वाला है, ठीक है सर। और ये क्या है सर, ये ये तुम लोड मत लो, तुमको कोई चेंजेस है नहीं तो इरिलेवेंट चीज हो जाती है आपके लिए। उन्होंने कहा कि चेंजेस आएगा तो हम वैसे एडलिस्ट करेंगे, बट इरिलेवेंट है सर। मैथ्स का बोलो ना सर, भाई ये देखा है ना, Amol Kasar की बात कर रहा हूँ, मेरे को रेशियो प्रोपोर्शन इंडाइसेस लॉगरिथम, इसमें ना रेशियो प्रोपोर्शन आ जाता है सर, बीस से तीस मार्क के तीन चैप्टर है, लीनियर इक्वेशन फलाना देखना जो भी है। मेरा एक सिंपल है सर, यहाँ से दस से पंद्रह मार्क्स की मेहनत करने की, और दस पर दस से पंद्रह मार्क्स से बोल रहा हूँ, ये चालीस में से वेटेज दिया हुआ है, तो सर सपोज तेरा चालीस में से मैं सिंपल बोलूँ, यहाँ पे कैलकुलेटर है, चालीस में से पंद्रह टक्का पकड़ता हूँ मैं, या बीस टक्का पकड़ता हूँ, चालीस में से बीस टक्का पकड़ता हूँ, तो करीब करीब आठ मार्क्स के हिसाब से पकड़ो, आठ मार्क्स इन सब में से आने वाले, आठ मार्क्स। अगर तुम इसको जस्टिस दे पा रहे हो, इजी लग रहा है, सारे क्वेश्चन अच्छे से कर लो सर। ये देखो mathematics finance, simple interest, compound interest, ये सर कितना है, तीस मार्क्स, तीस परसेंट वेटेज पकड़ के चलता हूँ, मतलब बारह मार्क्स पकड़ो इधर।
ठीक है। तो मेरे को बताओ बेटा, nominal effect, present value, net present value, future value, annuity, sinking fund, ये मुझे ऐसा लगता है ना कंपेयर टू ऑल अदर चीज, ये बहुत सिंपल चीज है, ठीक है। और इस पे तुझे बारह मार्क्स आने वाले, तो तुम इधर क्यों नहीं फोकस कर रहे हो? बोले सर हमने तो कभी ऐसे किया ही नहीं। थोड़ा तुम इस हिसाब से पढ़ाई करो ना भाई, थोड़ा मैं जूम करता हूँ इसे, इस हिसाब से पढ़ाई करो तो तुमको ना चीजें अच्छे से पता चलेगी कि ये तुम्हारा मैनेज होने वाला चीज है, दस से बारह मार्क्स आने वाले, मेहनत करो। सर वो डेरिवेटिव इंटीग्रेशन का क्या करे, तीस से पचास, मतलब सर समझो आप लोगों को, देखो इसमें क्या है, ये देखो सेट्स रिलेशन, ये वाला इजी जा मेरे मेरे हिसाब से जाना चाहिए, ठीक है। उसके बाद ये डिफरेंशियल इंटीग्रेशन वगैरह, भाई चालीस में से मैं अगेन लोवेस्ट पकड़ू इसका तीस टक का, तो अगेन बारह मार्क्स से लेके बारह से पंद्रह मार्क्स के सवाल आने वाले हैं। उसमें से ये डिफरेंशियल इंटीग्रेशन में से सपोज सात से आठ मार्क्स आया, छोड़ देना, नहीं आ रहा, सीधा जय हिंद जय भारत खत्म सर, छोड़ दो, नहीं करना, करना ही नहीं इंटीग्रेशन। अगर जिन बच्चों का मैथ्स था वो थोड़े बहुत इजी क्वेश्चन कर ले, नहीं था भाई सीधा छोड़ दे ऑप्शन को, मेरे भरोसे पे छोड़ दे। ओपन प्लेटफॉर्म पे बात कर रहा हूं, जो बच्चे पास हो रहे क्या स्ट्रैटेजी हो तुम्हें नहीं पता, हम लोग सब करने जा रहे सारा लगा रहे, जो कर रहे हो वो एक्यूरेसी के साथ करो। और मैथ्स में तो सर एक बार पास होना है, उसके बाद जिंदगी में टेंशन नहीं है। सर मैथ्स का झोल लग रहा है भाई, आ इधर, ये बीस मार्क का तो इधर मेहनत कर रहा है क्या लॉजिकल, चार ही तो चैप्टर है भाई, ब्लड रिलेशन, सिटिंग अरेंजमेंट यहाँ पे, लेकिन क्या होना चाहिए मालिक, स्पीड, हमारा स्पीड ही नहीं है सर, इतना टाइम लगा रहे ढोकले जैसा सर कि हम लोग ना यहाँ पे अगर भाई तेरे को बीस मार्क के बीस सवाल है तो बीस मिनट के अंदर तू ट्राई कर, बीस से बाईस मिनट, एक सौ बीस मिनट में सौ क्वेश्चन करना है। मेरा भाई अभी सॉल्व करता है ना डायरेक्शन टेस्ट को, तो एक डायरेक्शन को समझने में चार मिनट लगा रहा है, तो भाई बीस क्वेश्चन को तो चार मिनट लगाएगा तो अस्सी मिनट एक घंटा तो बीस मार्क को ही लगा दिया। तो क्या तुम इस हिसाब से प्लान कर रहे हो कि नहीं सर हमको ना इस पे इतना प्रैक्टिस कर लेना है कि आए सवाल तो हमारा ब्रेन बहुत तरीके से इस पे काम करे, क्योंकि ये मेरे को नहीं लगता डिफिकल्ट। सर बोलते हो ना कि ना उम्मीदी से डर डर के पढ़ने में कोई दिक्कत नहीं। एक मैं जो बोल रहा हूँ बस बारहवीं में आपको फायदा हुआ है ना, बिंदास मेरे पे भरोसा रखिए, करिए, लड़िए, छोड़िए कुछ चीजें। सीए में हर चीज बारह जैसा नहीं ढोकले सब कुछ करके जाएगा, हाँ ये भी करो, नहीं, कुछ चीजें तुम्हें छोड़ना पड़ेगा, स्ट्रेटेजिकली कैलकुलेटेड रिस्क लेना पड़ेगा उस सब्जेक्ट में जहां पे हमको कुछ हमारा सहारा ही नहीं है, और उधर भी तो सबके ये जा रहा है, तो अब मैं क्या बताऊं मालिक। विद ड्यू रिस्पेक्ट आपको ना बहुत सही ढंग से, और ये मतलब मेरे को पता है कि लोग बोलने वाले बहुत बैठे हुए हैं, भर दिया फॉर्म, अब देख फेल तो होने ही वाला है, ऐसे ही बोलते रहेंगे सर। और उनको गारंटी तुम फेल हो गए, ये तुम्हारा गारंटी कि दिखाते हैं, है ना, ये का रिजल्ट है सर, सबकी लगी पड़ी होती है। लेकिन तुम लोग सीए ये चीज सोचो ही मत। तुमको एक चीज है कि भाई इतना कुछ कंटेंट है, हमको मेहनत करनी है, इसके रिगार्डिंग सवाल आने वाले और लिख के आएंगे। ये सोचा तो एक दस किलो वजन और बढ़ जाता है दिमाग में, रखो ही मत वो। स्टैटिस्टिक्स में जितना खेलना है खेलो सर। ये देखो स्क्रीनशॉट निकालो तो पीडीएफ में टेलीग्राम में भेज देता हूँ ये वाला। मेजरमेंट, सैम्पलिंग वगैरह, सैम्पलिंग वगैरह इजी है। देखो चालीस में से वेटेज है बेटा, ये जो दिया हुआ है वो प्रोबेबिलिटी, थियोरेटिकल डिस्ट्रीब्यूशन, इस पे थोड़ा नंबर, इस पे थोड़ा खेलो सर। इतने चैप्टर है, अठारह चैप्टर है, बड़ा है, लेकिन आप वो मॉडल देखोगे तो डर होगा। इस स्ट्रेटेजी से जाओ खेलो, मतलब करना है आपको। इकोनॉमिक्स में क्या करे सर भाइयों, लास्ट स्ट्रेटेजी के साथ बता रहा हूं मैं। Second chapter, third chapter, four, micro पे पूरा फोकस रखिए अगर आपको अच्छे से पास होना है, क्योंकि मैक्रो में आपको बताऊं सर इतना बड़ा कंटेंट है, हर चैप्टर के दस से पंद्रह मार्क्स है, मतलब ऐसे नहीं कि आप कोई चैप्टर छोड़ सकते हो सर। पब्लिक फाइनेंस टेन परसेंट, सौ में से दस एमसीक्यू आएंगे। मनी मार्केट टेन परसेंट, सौ में से दस एमसीक्यू आएंगे। इंटरनेशनल ट्रेड टेन परसेंट, सौ में से दस एमसीक्यू आएंगे। इंडियन इकोनॉमी टेन परसेंट। तो सर ये जो नए पांच चैप्टर है पचास मार्क के लिए है, लेकिन यहाँ पे बहुत ज्यादा वेराइटी है। तो माइक्रो अच्छे से हुआ है वो कर, मैं उस पर कुछ वीडियोस भी लाऊंगा। पचास मार्क्स सिंपल है सर। हमारा स्ट्रेटेजी क्या होना चाहिए, माइक्रो के पहले पहले पांच चैप्टर में तुझे कंसेप्चुअली मार्क्स मिल जाने चाहिए, फिर मैक्रो पे आ, और टाइम है और ये स्कोरिंग है सर। अगर आपको दो सौ का अचीवमेंट मैजिकल फिगर को हासिल करना है, मिनिमम बोल रहा हूं, तो चार सौ में से चार सौ सोच रहा है, अच्छी बात है बेटा, लेकिन पहले पासिंग का अपना संभाल लेना, बाद में सर डर के आगे जीत है, बहुत बड़ा मोटिवेशन है। ढोकले यहाँ पे तू साढ़े तीन सौ की बात कर रहा है, उधर दिए लगा के आता है, तो ऐसे मत कर। पहले बेसिक चीज है, पहले ग्राउंड पे आ जा, रियलिटी को देख कि मैं पहले पास हो जाऊंगा, फिर उसके बाद तू चार सौ में से चार सौ ला, सबसे ज्यादा खुश खुशी मेरे को होगी। लेकिन दो सौ लाने का क्या है सर, रूल सिंपल है मालिक। मेरे को पता है मैथ्स में मेरे को सर कुछ भी करके पचास साठ अगर आ गए तो भगवान एक नारियल ज्यादा फोड़ूंगा मैं, मैथ्स की बात कर रहा हूँ सर। अकाउंट में जो मैंने कहा है अभी भी पढ़ लिया तुमने सर, अकाउंट की बात कर रहा हूँ सर, कैसे भी करके तुम सत्तर तक तो जा ही सकते हो। मैं तीस मार्क्स छोड़ रहा हूँ सर, छोड़ रहा हूँ, नहीं हो रहा कंपनी अकाउंट, नहीं हो रहा पार्टनरशिप या कुछ चीजें टैली नहीं हो रही, लेकिन इतना तो मिलेगा अगर तू मेरे स्ट्रक्चर के हिसाब से चलेगा भाई। और मैं उनको जिनको रैंक लाना है भाई कृपया करके दिसंबर अटेम्प्ट में आ जाइए, रैंक दिला दूंगा। जून में जाना है तो इस हिसाब से करो, टाइम कम है, इधर तो ढोकले रैंक के हिसाब से पढ़ते जाएगा पढ़ते जाएगा और लगा रहा है, खुद को टेंशन दे रहा है, घर वालों को दे रहा है, पागलपंती कर रहा है, ये देख वो देख, मत कर। रिजल्ट तू ही बदल सकता है, सिर्फ स्ट्रैटेजी में तेरे को दूंगा। क्योंकि अब मैं जून के लिए सर अगर पढ़ाना होता तो मैं हाँ इकोनॉमिक्स का बैच तुम्हारे लिए मैं ला सकता हूँ, वो मैं आपको करवा के दूंगा, उसका जो भी रहेगा फॉर्म भरे मैं आपको बता दूंगा या कॉल कीजिएगा, ठीक है सर। उसके बाद सर लॉ का क्या है, लॉ सर लॉ में मैं बोल रहा हूँ अगेन इतना भी आप कर रहे हो सर मोर देन इनफ है इनिशियली, और इतना नहीं आ सकता सौ में से, मैं कुछ छोड़ के जा रहा हूँ तो टेंशन कम कर अपना।
नहीं सर हमारे सर ने बोला है हमको तुझे ना टॉप करना है। हाँ बोला, मैंने भी कुछ बच्चों को बोला है, वो डिजर्व करते हैं, वो पढ़ रहे हैं भाई, अलग अलग रहेंगे, उनका उनका मेहनत करने का तरीका अलग है। तू सिर्फ ख्वाब ही ख्वाब बोलते हैं ना कि ख्याली पुलाव डाल रहा है, नहीं वो करेगा तो मैं करना। बेटा देख सोचना अलग है हमारी, इंटर में रैंक ला तू, अभी टाइम कम है, अब तू ये सोच कि मेरे को इतना सही ढंग से जाना है सर, इतना तो मुझे आ ही जाएगा, कितना छोड़ रहा हूँ देख, रह क्या गया सर तुम्हारा अभी इको, और इको में तो बोलता हूँ कि सर सेवेंटी टू एट्टी के अंदर तुम रहने चाहिए, आराम से मिलते हैं। तो सर मैं आप ये भी पकड़ू ना, सत्तर प्लस पचास प्लस पचास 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 सौ एक सौ सत्तर प्लस सत्तर मैंने कर दिए दो सौ तीस, जय हिंद जय भारत, पास हो गया तू। पेड़े देना लोगों को। और सीए में दो ही चीजें पूछी जाती है, या तो पास या तो फेल, परसेंटेज नहीं पूछे जाते। ये नहीं बोलेंगे अरे वाह तेरा इतना ही आया, ना ना ना, पास और फेल। मेरे हिसाब से इतना काफी था आपके लिए, सारी चीजें बताई है मैंने, है ना सर। ये पीडीएफ में भेज दूंगा टेलीग्राम पे। दोस्तों सीए डिफिकल्ट नहीं है जब तक तुम नहीं बनाते, सीए डिफिकल्ट नहीं है जब तक तुम तुम्हारे उसको दिमाग में वो स्ट्रेस लेवल को इतना लेवल पे लेके पढ़ने से पहले इतना सीए का कर रहा हूँ यार, वो पसीना छूटना लगता है आधे को। तो भाई तू मत सोचना ही बंद कर दे, सीए कर रहा है, तेरे को कुछ टारगेट है, कुछ चैप्टर से कुछ मॉड्यूल में से सारे सवाल आने वाले, पैटर्न फिक्स है, सौ सौ मार्क्स के पेपर है, सब चीजें दी, अब और क्या चाहिए सर? तुम पढ़ा दो ना सब बात है बेटा। देखो मैं दिसंबर के लिए तो मैं शुरू कर रहा हूँ और जून के लिए जितनी हो सकती बात है उतना मैं दूंगा, ठीक है। तो बिल्कुल टेंशन लेना नहीं आपको, पढ़ते रहो, बाकी जीत आपकी फिक्स है, है ना, उसी हिसाब से लड़ना है। हारने का सोचा तो क्या ही मतलब है सर लड़के, है ना। चलो थैंक यू सो मच, आप इतना जुड़े, आपने देखा, अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, लाइक सब्सक्राइब तो आपने कर ही दिया रहेगा। यहीं पे मैं रुकता हूँ, बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।